अल्लाहुम्मा सल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने थर्ड लेक्चर स्टार्ट करना है Symbiotic Nitrogen Fixation। इससे पहले हम ए Symbiotic Nitrogen Fixation को देख चुके हैं। तो नाइट्रोजन Symbiotic Nitrogen Fixation के अंदर पहला जो स्टेप है वो फंजाई। फंजाई जो है आप जानते हैं कि ये माइकोराइजा बनाते हैं, एसोसिएशन है फंजाई की प्लांट रूट्स के साथ। तो दो किस्म के ये माइकोराइजा बनाएंगे, ectotrophic and endotrophic mycorrhiza. Ecto का मतलब ये होगा कि फंजाई के हाइफी, फंजाई के जो हाइफी हैं वो प्लांट रूट्स की जो सेल्स हैं, प्लांट रूट्स के जो सेल्स हैं उसके अंदर पेनिट्रेट नहीं करेंगे, सेल्स के बाहर रहेंगे सिर्फ। एंडोट्रॉफिक माइकोराइजा में क्या होगा, फंजाई के hyphae inside the cell penetrate करेंगे, इसीलिए हमने इसको एंडोट्रॉफिक माइकोराइजा कहा है। दूसरा हमारे पास जो है, तो इस तरीके से fungi have ability to fix atmospheric nitrogen. Fungi हवा की, हवा में मौजूद नाइट्रोजन को फिक्स कर लेगी और उसको अपने इस्तेमाल में ले आएगी और फिर वो उसको जो है प्लांट इस्तेमाल कर लेंगे। सेकंड स्टेप जो है हमारे पास Nodule Formation के ज़रिए नाइट्रोजन फिक्सेशन है। इसके चार स्टेप्स हैं और ये एक लंबा प्रोसेस है। तो इसका जो पहला, अगर हम स्टार्ट करें, पहली चीज़ हम इसमें देखें तो नोड्यूल बनते हैं। नोड्यूल कहते हैं हम एक फूला हुआ स्ट्रक्चर या सेल्स का गिरोह। राइजोबियम कहते हैं हम, राइजॉइड्स एक लफ्ज़ है जो कि रूट्स के लिए इस्तेमाल होता है। तो it is most important nitrogen fixation. तो ये थर्टी परसेंट जो स्पीशीज़ हैं बिलोंग टू कैसलपिनेसी जो है हमारे पास, कैसलपिनेसी, उसके अंदर ये उसके जो थर्टी परसेंट परसेंट जो स्पीशीज़ हैं उसके अंदर होगी। उसके अलावा हमने पीछे पर, पहले पढ़ चुके हैं कि पेपिलियोनेसी के जो all plants of family Papilionaceae, फली वाले जो प्लांट्स हैं उनके अंदर ये मोस्टली मौजूद होती है ये चीज़। तो इसका जो स्ट्रक्चर है, तरीक़ाकार है, वो ये है कि bacteria mainly fix atmospheric nitrogen in the form of amino acid. हवा से बैक्टीरिया अपनी अमाइनो नाइट्रोजन को लेंगे और वो अमाइनो एसिड में कन्वर्ट कर देंगे। अमाइनो एसिड के अंदर नाइट्रोजन मौजूद होता है एन एच टू की फॉर्म में, N H two amino group है। तो these amino acids are transported by transpiration stream to different part of the plants. फिर ये अमाइनो एसिड जो बनाएगा बैक्टीरिया वो ट्रांसफ़र हो जाएंगे प्लांट्स के मुख्तलिफ हिस्सों में। In turn bacteria get their food. तो बैक्टीरिया जो है वो अमाइनो एसिड की फॉर्म में मॉलिक्यूल्स दे रहा है प्लांट्स को और फिर बदले में जो है वो फूड ले रहा है कार्बोहाइड्रेट की सूरत में लेग्यूम प्लांट से। तो therefore this relation is symbiosis, क्योंकि दोनों एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, ये तरीक़ाकार सिम्बियोसिस कहलाएगा। ये कुछ स्टेप्स हैं। पहला जो स्टेप है वो है infection thread formation. Infection thread formation क्या है? Nodule causing bacteria are present in soil. जिन जिन बैक्टीरिया ने नोड्यूल बनाना होगा, वो फुला हुआ स्ट्रक्चर बनाना होगा जो रूट में है, वो कहाँ मौजूद होंगे? वो सॉइल में मौजूद होंगे। The root system of leguminous plant secrete some sugar, amino acid. तो ये कुछ जो है अमाइनो एसिड और शुगर को रिलीज़ करेगा, यानी कि फूड होगी बैक्टीरिया की। बैक्टीरिया वहाँ पर आ, वहाँ पर इकट्ठे होना शुरू हो जाएंगे, उनको फूड मिल जाएगी। तो इस तरीके से they infect the root hair, वो रूट हेयर को इन्फेक्ट करेंगे। इन्फेक्ट मीन कि वहाँ पर ब्रेक डाउन शुरू हो जाएगी और फिर वो वहाँ पर साइटो उसके अंदर जो सेल मौजूद हैं, रूट हेयर के अंदर जो सेल मौजूद हैं, उनके अंदर जो साइटोप्लाज्म की स्ट्रीमिंग है वो इंक्रीज़ हो जाएगी और न्यूक्लियस का साइज़ बड़ा हो जाएगा रूट्स की। ये बैक्टीरिया के इंटरेक्शन की वजह से हो रहा है। ये साइटोप्लाज्म स्ट्रीमिंग ज़्यादा बढ़ हो रही है और जो न्यूक्लियस का साइज़ है वो बड़ा हो रहा है, तो सेल वाल लूज़ हो जाएगी। तो प्लाज्मोलेमा इनवेजिनेट, प्लाज्मोलेमा कहेंगे लेयर, सेल वाल को हम प्लाज्मालेमा कह सकते हैं। लेमा एक वाल के लिए इस्तेमाल होता है लफ्ज़। तो वो इन्वेजिनेट होगी नीचे की तरफ, इनगल्फ बैक्टीरियम, बैक्टीरिया को इनगल्फ करेगी और बैक्टीरिया जो है वो रूट के जो सेल्स हैं वो उसके अंदर दाखिल हो जाएगी। The root hair become curled, वो थोड़ा कर्ल हो जाएगा और bacterium become thread like instead inside the root hair. This called this is called infection thread. तो ये थी रीडिंग समरी थी, लेकिन इसको विजुअलाइज करते हैं। ये हमारे पास वो हिस्सा मौजूद है। ये आप देख रहे हैं कि बहुत सारे सेल्स हैं एक तरफ, यहाँ से एक रूट हेयर निकला हुआ है। रूट हेयर के साथ ही आप देख सकते हैं बैक्टीरिया मौजूद हैं और ये कर्लिंग हो गई है, यहाँ पर इन्वेजिनेट हो गए और यहाँ पर कर्लिंग होने के बाद ये वाले जो आप इस तरफ दूसरी जो पिक्चर है इन्फेक्शन थ्रेड, तो बैक्टीरिया जब इसके अंदर चले जाते हैं, रूट के अंदर चले जाते हैं, तो यहाँ पर ये एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बना रहे हैं, एक लाइन में बैक्टीरिया अंदर की तरफ जा रहे हैं, तो ये एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है। तो इसको हम कहेंगे इन्फेक्शन थ्रेड। इन्फेक्शन क्यों कहेंगे? इन्फेक्शन उस चीज़ को कहते हैं, उस जगह को कहते हैं जहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। तो यहाँ पर पहले ग्रोथ नहीं थी, अब यहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो कि बैक्टीरिया हैं बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो बहुत ज़्यादा उनका फैलाव हो गया है, ग्रोथ हो गई, इसलिए हम इसको कहेंगे इन्फेक्शन थ्रेड। ये इन्फेक्शन रूट के लिए नुकसानदेह नहीं है, ये फ़ायदा मंद है, ये आपने बात याद रखनी है। तो तीसरा जो प्रोसेस है, यहाँ पर ये अंदर की तरफ बैक्टीरिया जा रहे हैं। बैक्टीरिया जब अंदर पेनिट्रेट कर जाएंगे तो वहाँ पर ये ऑक्सिन्स और साइटोकाइनिन्स हार्मोन्स को रिलीज़ करेंगे। ये वो हार्मोन्स हैं जो कि ग्रोथ करवाते हैं। तो जब ये बैक्टीरिया हार्मोन रिलीज़ करेंगे तो सेल्स का साइज़ बड़ा हो जाएगा, सेल्स ग्रो ज़्यादा करना शुरू कर देंगे, सेल्स बहुत ज़्यादा बड़े हो जाएंगे। तो ये चीज़ जो है वो यहाँ लिखी हुई है। The growth substance auxin and cytokinins are secreted by bacteria, और सेल्स की डिवीजन बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो यहाँ एक ट्यूमर लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा। ट्यूमर कहेंगे हम, एक फूला हुआ स्ट्रक्चर बन जाएगा जो कि नोड्यूल कहलाएगा। तो ये जो आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर, ये वाले जो सेल्स हैं ये थोड़े से फूल जाएंगे, और यही स्ट्रक्चर जो है ये वाले जो सेल्स हैं ये थोड़े से फूल जाएंगे और ये नोड्यूल्स कहलाएंगे। नेक्स्ट क्या होता है कि ये स्ट्रक्चर नोड्यूल कहलाएगा। बैक्टीरियोइड्स फॉर्मेशन बनेगी, the nodule grow and increase in size, nodule वो ग्रो करेंगे, इंक्रीज करेंगे। The vascular tissues of the root extend to tip of the nodule. Vascular tissues वो टिश्यूज़ हैं जैसे कि फ्लोएम और जाइलम, जो कि पानी और फूड को लेकर आते हैं और या लेकर जाते हैं यहाँ से। तो फिर जब वास्कुलर टिश्यूज़ के साथ वास्कुलर टिश्यूज़ की जो टिप्स है, the vascular tissues of the root extend to the tip of nodule, nodule की टिप तक पहुंच जाएंगे तो वहाँ से फिर ये है, हो सकता है कि जो फूड है या जो वो अमाइनो एसिड बना रहे हैं, जो नाइट्रोजन फिक्स हो चुकी है, वो वहाँ से ट्रांसफ़र होकर प्लांट के दूसरे हिस्सों में चली जाए। वास्कुलर टिश्यूज़ ट्रांसपोर्टेशन का काम किया करते हैं, वाटर का और फूड का। तो वास्कुलर टिश्यूज़ का जब इंटरेक्शन होगा नोड्यूल के साथ और जहाँ पर नाइट्रोजन फिक्स हो रही है तो वास्कुलर टिश्यूज़ के ज़रिए प्लांट के बाकी हिस्सों में वो नाइट्रोजन फिक्स होकर चली जाएगी। The bacteria multiply rapidly in the host. Bacteria जो है वो होस्ट के अंदर, यानी कि होस्ट हम किसे कहेंगे, होस्ट हमारे पास मौजूद है प्लांट, प्लांट को हम होस्ट कह रहे हैं। तो ये एक स्ट्रक्चर है, थोड़ा सा ये हुक बना हुआ है, बैक्टीरिया हैं, मट्टी भी मौजूद है, रूट हेयर मौजूद हैं। तो ये एक पेनिट्रेशन दिखा रही है, दिखाई गई है। Inner cortex and pericycle cells under division. Inner cortex से कहेंगे ये अंदर वाली साइड के जो सेल्स हैं, अंदर वाली साइड पर ये जो सेल्स हैं, ये जो सेल्स हैं ये इनर, इनर कॉर्टेक्स कहला रहे हैं।
तो इस तरीके से ये एक बड़ा स्ट्रक्चर बन जाएगा, इसका साइज़ बड़ा हो जाएगा, ये नोड्यूल कहला रहा है, देख सकते हैं आप। तो नेक्स्ट हमारे पास जो स्टेप है, तो इस तरीके से जो है, ये, ये सारे का सारा जो है ये प्रोसेस मुकम्मल हो जाता है। थर्ड स्टेप हम रीड कर रहे हैं, उसमें बैक्टीरियोड्स, बैक्टीरियोड्स की जो है वो फॉर्मेशन होगी। वो क्या चीज़ है कि bacterioid the nodule grow and increase in size, the vascular tissues of the root extend to the tip of nodule, ये हम देख चुके हैं। The bacteria multiply and rapidly in the host, host cell of the nodule. The infection thread are change into globular oval structure. जो स्ट्रक्चर बनेगा यानी कि नोड्यूल जो है वो ग्लोबुलर ओवल स्ट्रक्चर बन जाएगा। बुक में ये जो चौथी डायग्राम है ये ग्लोब्यूल स्ट्रक्चर बना हुआ है यहाँ पर एक चौथी डायग्राम के अंदर, यानी कि नोड्यूल अब ग्लोबुलर स्ट्रक्चर बन जाएगा। ये ग्लोबुलर स्ट्रक्चर का बनना इन्फेक्शन थ्रेड पहले बना था, यानी कि वो थ्रेड जो स्ट्रक्चर है वही हेयर की तरह जो स्ट्रक्चर था जिसको हमने बोला इन्फेक्शन थ्रेड, वही कन्वर्ट हो जाएगा एक ग्लोबुलर ओवल सेल्स में। 141 पेज पर जो डायग्राम है, चौथी डायग्राम जिसमें एक ग्लोबुलर स्ट्रक्चर बना हुआ है जहाँ पर लिखा हुआ मैच्योर, मैच्योर नोड्यूल। तो यहाँ पर ये जो है एक ओवल शेप का जो है बैक्टीरियोड्स बन जाएगा। चौथा जो यहाँ पर पॉइंट है वो है लेग हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन। जिन प्लांट्स के अंदर ये काम होगा तो the nodule is pink in colour. Nodule जो है वो पिंक हो जाएगा कलर में। क्यों हो जाएगा? This pink colour is due to presence of pigment leg haemoglobin. Leg haemoglobin वो प्रोड्यूस करेगा। लेग हीमोग्लोबिन क्या है? ये मैमल्स में भी हीमोग्लोबिन मौजूद होती है जिसके अंदर हीमोग्लोबिन जो है उसके अंदर कैपेसिटी होती है ऑक्सीजन को कैप्चर करने की। तो यहाँ पर this pigment synthesize by the host cells, यानी कि प्लांट के सेल्स ये प्रोड्यूस करेंगे in response to bacterial infection. जब बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे तो ये एक पिगमेंट पैदा करेंगे। It is similar to haemoglobin of red blood cells of mammals. Mammals की तरह uh, क्या ये एक मैमल्स के अंदर जो मौजूद है एक हीमोग्लोबिन, उसकी तरह का ये एक स्ट्रक्चर है। As it is present in the leguminous plants, तो ये लेगुमिनस प्लांट्स में मौजूद है, तो लेग का लफ्ज़ हम इस, इसमें ऐड कर लेंगे, लेग हीमोग्लोबिन। तो सिग्निफिकेंस इसकी क्या है? सिग्निफिकेंस ये है कि इसके अंदर नॉट जो है, this is very important pigment, this ability of nitrogen fixation depend upon content of this pigment. Older nodules lose this pigment They become green and brown, they fail to fix nitrogen. Leg hemoglobin is an oxygen carrier, thus oxygen become available for rapid respiration and ATP synthesized in the nodule. जब ऑक्सीजन ज़्यादा मौजूद होगी तो एटीपी तो रेस्पिरेशन हो सकेगी। आप जानते हैं कि रेस्पिरेशन के नतीजे में एटीपी बनती है, तो एनर्जी बनेगी वहाँ पर। एनर्जी जब मौजूद होगी तो इस तरीके से फिर ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में एनर्जी जो है वो अहमियत की हामिल है। तो nitrogen fixation is a reductive process, it requires a large amount of energy. तो ये एनर्जी आएगी कहाँ से? ये एनर्जी आएगी रेस्पिरेशन के थ्रू। रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन इस्तेमाल होगी और एटीपी बनेगी, तो वो एटीपी इसके अंदर इस्तेमाल हो जाएगी। तो ये इसीलिए रिडक्टिव प्रोसेस है क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा एटीपी का इस्तेमाल होगा, एनर्जी का इस्तेमाल होगा। तो इस तरीके से रेस्पिरेशन सप्लाई दिस एनर्जी और leg haemoglobin supply oxygen for respiration. और लेग हीमोग्लोबिन के अंदर ये कैपेसिटी है कि वो ऑक्सीजन को कैप्चर करती है। तो इस तरीके से रेस्पिरेशन यहाँ पर इजीली हो जाएगी और नोड्यूल बनेगा। जब नोड्यूल बनेगा तो नाइट्रोजन फिक्स होगी और नाइट्रोजन फिक्स होगी तो नाइट्रोजन फिक्स होने के बाद वो प्लांट के मुख्तलिफ हिस्सों में चले जाएगी और प्लांट अच्छे तरीके से ग्रो पर कर पाएगा क्योंकि वो अपनी नाइट्रोजन की ज़रूरियात को पूरा कर लेगा।